अस्सलामुअलैकुम, हम बनाने वाले हैं आज Veg manchurian gravy. तो सबसे पहले हम मंचूरियन बना लेते हैं। चॉप किए हुए पत्ता गोभी लिए हैं मैंने और चॉप अनियन लिया है वन मीडियम साइज़ के और चॉप गाजर लिए हैं। इनको एक बोल में डाल देंगे। आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद है आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। One teaspoon black pepper powder डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट पहले कम ही डालेंगे। क्वार्टर टीस्पून मैंने यानी पाव चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और वन टीस्पून भर के और चॉप जिंजर गार्लिक डाले हैं। डार्क सोया सॉस डालेंगे वन टीस्पून, चार टेबल स्पून मैदा और चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे इसमें। अगर ज़रूरत पड़ी तो बाद में हम और फ्लोर का यूज़ करेंगे। तो इसको मिक्स कर लेंगे, पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे। ये देखिए वेजिटेबल्स के और सॉस के पानी में ही हमने इसको मिक्स कर लिया है। सॉल्ट कम लग रहा था तो थोड़ा वन टीस्पून मैंने डाल दिया है। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इस तरीके से हम मंचूरियन बॉल्स बनाकर ऑयल में डालते जाएंगे और लो फ्लेम पर इसको हमें पका लेना है ताकि अंदर तक ये कुक हो जाए। तो एक साइड से ये पक चुके हैं, दूसरी साइड पे पलटी कर देंगे हम और दूसरी साइड से भी पक जाने के बाद फ्लेम को हम हाई कर लेंगे और इसको क्रिस्पी कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे क्रिस्पी से Veg manchurian बनकर रेडी है। और सेम पैन लिया है, उसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाले हैं, टू टी टेबल स्पून तेल डाला है। चॉप किए हुए जिंजर गार्लिक डाल देंगे वन टीस्पून इसमें और इसको हल्का सा सौटे कर लेंगे। दो हरी मिर्च डालेंगे कट की हुई। अब इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च, अनियन को मैंने बड़ा बड़ा कट कर लिया है क्यूब साइज़ में और स्प्रिंग अनियन लिए हैं मैंने, थोड़े से गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे और बाकी डाल देंगे हम इसमें सारे। तो वेजिटेबल्स को थोड़ा सा सौटे कर लेंगे हम ऑयल में।
वन टीस्पून ब्लैक पेपर डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून सॉल्ट डालेंगे। थोड़ा मिक्स कर लेंगे इसको। अब हम अपने सॉसेज इसमें डाल देते हैं। वन टीस्पून चिली सॉस डालेंगे, रेड चिली सॉस और वन टीस्पून टोमेटो केचप। हमारे सॉस थोड़े खट्टे होते हैं और शेज़वान सॉस थोड़ा तेज़ होता है, तो उसको बैलेंस करने के लिए इसमें टोमेटो सॉस डालेंगे। वन टीस्पून शेज़वान चटनी और one one tablespoon dark soya sauce डाला है मैंने। अगर आपका सोया सॉस लाइट कलर का है तो आप टू टेबल स्पून डाल दें इसमें। सॉसेस को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद वेजिटेबल्स में दो ग्लास हम इसमें पानी डाल देंगे और पानी में बॉईल आने देंगे। तो ये देखिए पानी में बॉईल आ चुका है। ये टू टीस्पून मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है, इसको पानी में घोल कर इसमें डाल देंगे। कोई लम्स वगैरह नहीं होने चाहिए इसमें। और इसको मिक्स करते रहेंगे। लो फ्लेम पर इसको मिक्स करते रहिए जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता। तो ये देखिए ग्रेवी हमारी बनकर रेडी है और गाढ़ी भी हो चुकी है। अब हम इसमें हमारे मंचूरियन बॉल्स को डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे ताकि मंचूरियन हमारे सॉफ्ट हो जाए। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबाने से मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने मिलेगी। तो ये देखिए मेरे डालने से आपको पता चल रहा होगा कि कितनी सॉफ्ट, मुलायम हमारी और थिक, हल्की सी थिक हमारी ग्रेवी बनी है मंचूरियन की। ये देखिए तो हमारी Veg manchurian gravy बनकर रेडी है। स्प्रिंग अनियन से गार्निशिंग कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मैं मिलती रहूँगी आपसे इसी तरह से नई नई रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।